हाय फ्रेंड्स, तो सबको स्वागत है एक नई वीडियो में। तो इस वीडियो में हम करने वाले हैं Hyundai Creta S model का एक रिव्यू। तो अगर हम इसके जो हेडलाइट में देखें, हमें एलईडी हेडलाइट्स मिलते हैं और जो इंडिकेटर्स भी हमें एलईडी मिलते हैं और इसमें हमें डीआरएल्स भी मिलते हैं। और ये इसका टायर जो कि ब्लैक कलर में है क्योंकि ये एस वेरिएंट है। और यहाँ हमें इंडिकेटर्स मिलते हैं जो कि ओ पे है और हमें ओनली ड्राइवर साइड में कीलेस एंट्री मिलता है। और जो ड्राइवर साइड विंडो के वहाँ हमें फोर विंडो कंट्रोल्स मिलते हैं और ओ के कंट्रोल्स भी मिलते हैं। और अगर हम अंदर की तरफ़ देखें तो हमें एसी के यहाँ एक सिल्वर फिनिश छोटा सा एक मिलता है और यहाँ हमें स्टार्ट स्टॉप बटन देखने मिलता है। अगर हम स्पीडोमीटर में देखें तो हमें एक नॉर्मल स्पीडोमीटर मिलता है। और हम स्टीयरिंग में देखें राइट साइड में हमें क्रूज़ कंट्रोल के कंट्रोल्स मिलते हैं और लेफ़्ट साइड में हमें ऑडियो कंट्रोल्स सब कुछ मिलता है। और यहाँ हमें जो हेडलाइट और इंडिकेटर्स के कंट्रोल्स नॉर्मल जैसे गाड़ी में से वो मिलता है। और लेफ़्ट साइड में हमें जो वाइपर कंट्रोल सब कुछ मिलता है। और ये मैनुअल वेरिएंट है, सिक्स सिक्स स्पीड गियर मिलता है इसमें। और यहाँ हमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल भी देखने मिलता है। और यहाँ हमें एक इंफोटेनमेंट सिस्टम भी देखने मिलता है। और यह है इसका जो सनग्लास होल्डर और ये हमें लाइट, दो लाइट मिलते हैं। ये है सनग्लास होल्डर, इसमें हमें सनरूफ नहीं मिलता है। और यहाँ हमें हैंड हैंड ब्रेक मिलता है, हैंड रेस्ट भी मिलता है। और काफ़ी कंफर्टेबल है सीट। और हमें इसमें मैनुअली एडजस्टेबल सीट मिलते हैं जो कि सिक्स वे एडजस्टेबल है। और अगर हम पीछे देखें तो हमें हैंडल बार बॉडी कलर ही मिलता है। और यहाँ हमें नॉर्मल पावर विंडो के कंट्रोल्स मिलते हैं। और यहाँ हमें सनशेड भी मिलता है जो कि एक्स्ट्रा फिटिंग नहीं है, गाड़ी के साथ आता है। और हम पीछे देखें तो यहाँ भी काफ़ी स्पेशियस है। पीछे भी हमें जो एसी के वेंट्स मिलते हैं और यहाँ हमें एक फ़ोन चार्जिंग करने का मिलता है। और हमें पीछे के सीट में हैंड रेस्ट भी मिलता है। और इसके जो ब्रेक लाइट है वो भी हमें एलईडी देखने मिलता है। और यहाँ हुंडई का बैजिंग है और क्रेटा करके लिखा है जो कि क्रोम फिनिश में है। और इसमें हमें डिफॉगर मिलता है पीछे और पीछे हमें वाइपर भी मिलता है। और यहाँ हमें एक ब्लैक स्ट्रिप देखने मिलता है। और कुछ इस तरह दिखता है इसका इंटीरियर। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक share Subscribe कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then good bye.